क्यों आए हो यहां पर तुम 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 बात कर सकती है क्या पहले तो गूगी थी करके बात कर रही थी आप जबान खुल गई तेरी ऐसे आंग क्या दिखा रही है हां एक लगाऊंगा ना तो बत्तिसी नीची आ जाएगी यांगी चुप करो चिलाओ मत बच्ची है डर सब्सक्राइग बच्ची है इसी चीक सनी तुमने इसी चीक सुनके तू मुर्दै भी जिन्दा हो जाया क्या जो न चोटी बजच्ची बोल लिये से तो मैं पता ये तुमसे चिपकने की कोच्षिश कर रहा था और र望 बहुप सोने ओना कोई ना जगा दिता आप मैं जगा बेटा, बोलो, कौन हो दो, असली मैटर क्या है, बोलो ना, बोलो बोलो, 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 गुष्ट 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 सर इन अनाद बच्चों को अप इतना प्यार देते हैं इनका इतना ख्याल रखते हैं, आप बहुत महान इंसान हैं मुझे इतना महान मत बनाएए भगवान जो मुझे दे रहा है उसमें से, मैं इनको क्या दे रहा हूँ मुझे भगवान पर भरोसा है और मैं समस्ता हूँ कि मैं भगवान की सिवा कर रहा हूँ कितने सारे करोर पती हैं, लेकिन वो आपकी तरह तो नहीं सोचते। क्या करेंगे करोणों का। आखिरकार तो सभी लोगों को एक ही जगे जाना है उसके दरवार में। नाम है धन लक्ष्मी, लेकिन धन बिलकुल भी नहीं है। दुरभाग लक्ष्मी नाम होना चाहिए। तभी सही होता, इंसान को पैदा होना हो, तो हाई क्लास या लोवर क्लास में होना चाहिए। अगर मिडल क्लास में पैदा होंगे न, तो ATM कार्ड, क्रेडिट कार्ड तो छोड़ो, एंड कार्ड भी नहीं रहेगा। जिस उम्र में सारी इच्छाय पूरी होनी चाहिए, उस उम्र में लोग शादी करवा देते हैं। लेकिन मेरी तो एक भी इच्छा पूरी नहीं हुई, बस भी एक मांगने की कमी बच्ची है। दूर के रिष्टेदारों ने गले में बान दिया। सब लोग कह रहे थे, अरे फिल्म बाला है करणो कमाएगा। लेकिन आज तो किसे थीटर भी नहीं दिखाया, फिल्म तो छोड़ो। हेलो राइटर सहाब, सुबह हो गई ये उठ जाईए। क्या हो गया। अरे उठो। अरे यार। हाँ, सुबह हो गई प्रिज दुनिया के लिए, लेकिन हमारी जिंदेगी से अंधरा कभी नहीं हटेगा। एह। ऐसी क्या देख रहे हो, काली चाही मिल गई बहुत है। दूद वाले ने भी दूदेने समना कर दिया, कहा पहले पुराना हिसाब क्लियर करो। और करेंट वाला भी बहुत बड़ा शौक दे कर गया है, फ्यूस निकल कर ले जाएंगे कहा है। सुनिये जी, जितना हम पानी नहीं पीते, उससे ज़्यादा तो आसु बहाते हैं हम। क्या डाइलोग बोला है? जल्दी से लिख लेता है। मेन दस तुम्हें डाइलोग लग रहा है। डाइडी, स्कूल फीस नहीं भरेंगे, तो स्कूल से निकाल कर मुझे घर भेज देंगे। सुन लिया, अगर आपने उसकी फीस नहीं भरी न, तो जितनी कहाने लिखे, किलो के हिसाब से बेज दूँगी। अरे ऐसा मत कहो न, यह हमारी बदकिस्मती नहीं, अच्छे किस्मत है, बहुत अच्छे किस्मत है, लेकिन आपने जो भी लिखाया न, उससे एक चॉकलेट थखरित नहीं पाए। जो बोज उठाते हैं, उसे पती कहते हैं, पर नहीं, यहां तो उल्टा है। बाबा, आपका फोन आया है। लगता है, सुबह सुबह को याद कर रहा है हमें। हमें कौन याद करेगा, इस घर का मालिक ही होगा। कहीं बहार तो नहीं खड़ा है न, जरा पकड़ो इसे। नहीं है न, बच गया। हे भगवान, बचा लिया तुने। हाँ, रोज बिल्ली की तरा भाग जाते तर न, तो मिसली आज में कुट्टे की तरा खड़ा हो यहां पे। सर चार दिन में दे दूंगा न, सर। चार दिन से यही तो बोल रहे हो। यह जो घर के मालिक होते हैं, उनके सर पर बाल क्यों नहीं होते पता हैं। क्यों, सर। तुम्हारे जैसे किरायदारों के रेंट नहीं देने की बज़से, I want my rent। सर, अभी कहानी सुनाने जा रहा हूं, सर। एडवांस मिलते ही, फर्स्ट आप भी को दे दूंगा। मुझे यह कहानी अब और मत सुना, अगर शाम तक तुमने रेंट नहीं दिया, तो तुम्हारे घर पे ताला लगा दूंगा, फिर पूरी फैमिली प्लैटफॉर्म पे, देदेगा। गरेंटी सर। शर। हाँ, शर सर। तो जा। ठीक है, थेंक्यू सर। हमारे खांदानी महराजा, श्री राजा विजेंद्र भूपति को मेरा प्रणाब। दादाजी, बेहिस आप दौलत और शाहरत तो दी आपने, लेकिन इस खांदान के इजजट अब मेरे हाथ में हो, और मैं ऐसी लड़की से शादे करूँगा, जो आपके इस कमाई हुए इजजट को बरकरार रख पाएगी, और ये मेरा वादा है आपसे। क्या बात है, कालीनी की सारी औरत एक साथ, पीटी पाटी का चंदा लेने आई होगया? तेरा सपिंड़दान करने हाए है, तू मेरे बेटी से प्यार करता है. इंको कैसे बता सल क dobrze? तू मेरे बेटी से शादी की बात कर रहा था. अलो, धोखा देना गलत है, शादी करना कहां से गलत हो गया? इसका मतलब एक बच्चे की मा से शादी करोगे अलो, बाभी जी गले में मंगल सूत्र नहीं था, पैरों में बिच्चन नहीं था, तो कोई क्या समझेगा? ट्रेंड है बाभू, ट्रेंड अलो, ट्रेंड को नहीं ट्रेडिशन को करना शाहिए बक्वास बनकर अपनी, लड़की चाहिए, एक क्वाटर की दौकाद नहीं क्वाटर? बैक ब्राउंड नहीं, बैंक बैलेंस नहीं है, तुझे लड़की चाहिए हलो, हलके में बतलो, हमारी जमीदारों की फैमिली है अकर आएंगा कॉलिनी में I love you, I love you कहा ना तो मंगसूत्र पैनाने के लिए हाथ नहीं रहेंगे, साथ सेरे लेने के लिए पैर नहीं रहेंगे और सुहाग राज बनाने के लिए अरे, कामेंद्रभूपती, क्या बहुला था? करोडपती है हम लोगों का फैमिली तुम्हारी वजे से मुझ जैसे राजा आदमी को कैसी कैसी अरते कुछ भी वोल देती है छीचीचीचीचीचीचीचीचीचीट रहा हो तुमने तो अपनी जिंदगी मसे से जी ली, यह आपर एक टाइम का खाना खाने के लिए जुगाड करना पड़ता है यह उपरवाले, बस एक लड़की दे दे, प्लीज, अरे वो कोई काम नहीं करेगी, तू भी चलेगा, काम तो मैं कर लूँगा अरे पापरे, पांस दिंद रहे हैं क्या रहे, अरे देख, एक और कमाल की आ गई, आ गई, आ गई, चले, बाई, क्या मस्त खुबसूरत है यह, सच में, एक खुबसूरत मूर्थी की तरह, यह कोई ऐसी वैसी मूर्थी नहीं, यह तो अजन्ता की मूरथ है ए सुनना चलती है क्या, मैच का कितना, 2020 का 10,000, टेस्ट का 25,000, तेरे साथ तो टेस्ट मैच कहलने में बजाएगा, एक मिनिट देते, इनके साथ डील फाइनल करता हूँ, ए सुनरे, इससे अच्छी लड़की बाद में कहीं नहीं मिलेगी, आज हमने चितना भी लूटा है वो सारा कैश बाहर निकालो, ये लो 25,000, पुरे लो, ओपनिंग आए करूँगा, अरे तु जीरो में आउट हो जाएगा, ओपनिंग मैं करूँगा, अरे चुप करो, कोई गेम खेल लो, जो जीतेगा वो चौका मारेगा, अरे वा, या सूपर हिट आइडिया दिया है, चल जब लोगों ने एक जय साइखिया, चलो चलो एक बार और करते है, अकर पकर, या पर से एक का साइखिया, अकर पकर, मेरा नमबर लग जाए, चलो बेबी बे आ रहा हूँ, पर बेबी कहा है, अरे बेबी भाग रही है वो देखो, चलो पकर हो से, आइडिया, हूँ, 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 हूँ है ना मेरी दादी ने बहुत पूजा पाठ हवन करके मुझे दिया है तो फिर मुझे किस बात का डर तो क्या तू शर्त के लिए इतना रिस्क लेगी मा रिस्क लेती है तो बच्चा पैदा होता है उसके सामने ये सब क्या है लाइफ को हमेशा लाइट लेना चाहिए ठेक है चलो चलो जल्दी निकालो ये घर मेरे अंकल का है लेकिन तू हॉस्टल की तरह अरे रेंट देने के नाम पर तू ऐसे पैसे चीन रही है सबसे इसलिए आगे से मुझे से बैट मत लगा ना देखना एक दिन बैट में मैं तुम्हें हरा कर रहूंगी ये मेरी लाइफ का एम देखा तो नहीं पैसे कहां छुपा के रखा होगा घर में दर्वाजे बहुत है ये अरे बाबरे खुल गया हाँ सब कुछ निखाल लेता हूं इसलिए नौकरी छोड़ दी तहीच का पैसा नहीं मिला इसने दामाजी बेटी को छोड़ने की धमकी दे रहे हैं बेटे के कॉलेज की फीज भरनी है सासुमा की आखो का उपरेशन करना है सासुर जी का हाट का उपरेशन करना है घर कोट केस में फसा है जितना पैसा है वो कम पढ़ेगा हम जिन्दगी जीना छोड़ देते हैं हम इसके पास तो दर्द का पहाड़ है, मेरा दिल नहीं पिगला, पिगलना जाहिए, नहीं तो फिर इनसान होने का मतलब क्या है, सब वापस रख देता हूँ तुम लोग खुश रहना हूँ सब टीवी देख रहे हैं, ये सारा नाटक टीवी पे हो रहा था, मैं जबर्दस्ती मोशनल हो गया, उन पैसों और गहनों को मैं नहीं छोड़ूँगा, नहीं छोड़ूँगा भविषय बताऊंगी, जो है वो सच बताऊंगी, जो नहीं है वो सच बताऊंगी, भविषय बताऊंगी, किसको अपना भविषय देखना है क्या, शे महीने पहले, तीन महीने में मेरी शादी हो जाएगे कहके 500 रुपे लिये थे, अरे शादी तो छोड़ो, कोई लड़के यह पागल केसे आ गया शे पहले मैंने क्या बोला था बोला था बविश्य बताऊंगी बोला था तो वही तो पताया मैंने तुमने सच मान ले तो मेरी क्या गलती है बविश्य बताऊंगी तो मेरी तूमपी बाज निकलिये तो यह तो मेरी तरफ आरा है इससे बचना मुश्क वो कब का चला गया हो अरे वादे तू दर गया तुमसे मैं तो क्या सारे ग्रैबी डरते हैं भगवान ने जनम कुंडिली ही ऐसी बनाई है ता गुरुजी आप ऐसे बोलो के तो थोड़ी चला गया अरे भाई मैंने तेरे लिए आज तक कितने रिष्टे देखे सव जूट ब बोले हैं कि सच बोलना भी भूल गया लगता है मंत्र भी भूल जाओंगा देखो कश्मीर से लेकर कन्या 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 कहने से कन्या नहीं मिलती तू इस जनम में चाहे जो कुछ भी दान करते चाहे जितने पुन्य कर ले तुझे कोई भी बाप अपनी लड़की नहीं देग आप सब कुछ होने के बाद पी छोड़ देती है ना ऐसी मुझे तो चले कि आपस दिखा दीजिए ऐसा मत देखे ना गुरुजी शादी नहीं होरी ना तो सास नहीं ले पर आओ मैं मेरे लिए रिष्टा देख देखके मेरी सास पूल रही है गुरुजी क्या हुआ रहा है फोन आ रहा है फोन है क्या तू दूर जा हालो आ मैं गुरुजी बात कर रहा हूं क्या लड़की है क्या रिष्टा देखना है अर्जेंट है क्या हो जाएगा एक लड़का कमाल का है बिल्कुल रोक स्टार की तरह है आप वाक्सेप पर लोकेशन शेयर करो लड़की की का शुबारम हो गया अरे थांदे बेजा और थोड़ा ठन रक घर तो बहुत अच्छा है लड़की का है आती होगी अरे क्या कर रहा है दरी दर गईंगा नमस्कार जड़मान आज का योग तो बहुत ही उत्तम है लग कई है कि लड़की को बुलाईए सुनो लड़की को लेकर आओ वाँ कंट्री कला कन्या तुम्हें संगीत आता है क्या गुरुजी अभी संगीत की बात क्यूं कर रहा है गाना वाना तो फून पे हो जाएगा अरे फार्म लड़की को डेटिंग के बाद वो मिटिंग हो रही है मतलब आप मुझसे शादी करवा देंगे तो किसी और की जुठन खाएगा क्या ये तीन मेने के पेट से इससे शादी करेगा क्यूं ना करूं और क्यूं नहीं करनी चाहिए लड़की का भवशे क्या होगा लड़की के साथ जिसने पाप किया उस पापी को बोलना चाहिए इस मासूम सी लड़की का क्या दोश है इसमें आप लोग फिकर मत कीजिये मैं हूना मैं इससे शादी करऊंगा पेट चाहिए किसी ने भी लगाया हो उसे पानी मैं दूगा कितने अच्छे इंसान है महान लोगों के बारे में सुना था लेकिन आज अपनी आखों से देख रही हूँ तो देर किस बात की? चलो शादी करता है? नहीं जी, ये शादी नहीं हो सकती पर क्यों? आप सिंगल है, रेडि टू मिंगल है किसी और का दाग मैं आप पर अरे दाग बाग छोड़ो, वो सब मैं संभाल लोगा तुम चलो ना, हम शादी कर लेते हैं नहीं, सेकन इंट फैमिली के लिए रिपैर जादा होता है आप राम जैसे आपके लिए सीता होनी चाहिए आप किसी और को ढूंद लीजिए मैं आपको सूट नहीं करूंगी मैं संभ लियो नहीं का फैन हूँ अरे, अंटी, अंकल, अरे, तुझे तो, अरे, सुनिये नहीं सावधान, मतलब अंदर महाल होगा बाहर तो डॉगी का बोर्ड लगा हुआ है और नौक करने पे इंसान केसे बाहरा है कौन है तो, और क्या बोल रहा है पेपर वाला, पेपर वाला हूँ मैं अरे, बोशो क्या, वावा, काला सोना लगता है यहां अची कमाई हो जाएगी सुनिये, अरे, सुनिये सर, सो रहे हैं सो गए, इस समय सो गए रात भर आपने सोने नहीं दिया, इसलिए जलेभी बाई जलेभी बाई? पर तुम कौन हो? चोर हूँ चोर, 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 ढूप देती है रूожд von disc ये लिय तो बहुत जल्दी गिर गहाई अरे थोड़ा weight कमकर आरे देखो देखो, गौर से देखो, वो ऊसी जर रहा है को टैसुत अरे रिल अब यप आई, माहँ आदा लो, माहन आ अरे उसे, माहा है मारो उसे, लेफ लो, लेफ लो, अरे बोला ना लेफ लो, ने ने राइट लो, राइट लो, जल्दी राइट लो, अरे लेफ लो, अब लेफ लो, लेफ लो, जल्दी लेफ लो, अरे यार, क्या कर रहे हो, तुम लेफ पे आगे पड़ो, लेफ लो, अरे क्या कर रहे हो, अब मार ले कफोंगा कितनों को मार दियाавлив चार कोंम आजी तुमिए ना च्छिक्ण खाओ कृतár ही राध्या ही थोड़ा समभ़कर च्छोडो छोडो फाला तुम्हें ये गम बहुत पसंद्द गया? और ये गेम मैं इसके दिवानी हूँ पागलू आलाव PUBG, आलाव PUBG बच्ची पब जी में ढूब चुकी है पता नही नहीं कितने लोगों को कहानिया सोना ता फिरूँगा मेरी लाइफ की कहानी का पता नहीं क्या होगा मेरा दिमाग खराब मत कर, जो बोला है चुकचाप जाके वो कर. Okay, sir. Pandu. Hey, Nandi, पाँच मिनिट रुक, आया. आप कौन? Writer. इस फिल्म का? नहीं, नहीं, आने वाले फिल्म का. चाहे इसी फिल्म वालों को देना रहे? नहीं, कहां से आजाके? ए, सेट वाले, जल्दी करो. ए, Pandu. क्या भाई, कैसे हो? मैं ओके हूँ, पर कहानी पसंद रही है. यू क्या हूँ? अरे, जहां भी जा रहा हूँ, होरर मांग रहे हैं. सर, मैं तुम्हें कुछ फिल्मों का रेफरेंस दूँगा. वो देखने के बाद, तुम्हें अच्छा इडिया मिलेगा, देखना. कॉफी क्या सर? मला नको, माफ कर भाऊ. ठीक है, मग? अगर ये घॉंचू लड़की पटा सकता है, तो मैं तो पटाई सकता हूँ. ओके. ये उपरवाले मेने मदद करना, यहां पर कोछ वाद बने. अरे, सासू जी. नाइस. मैं तेरे लिए ओके, ना? तो ठीक है, पैसे भर कर आजा. कैश काउंडर कहा है? क्या देख रहे हूँ? आना. अब, उसके लिए नहीं आया हूँ, मैं. फिर क्यों आया? नारियल तोड़ने के लिए? नारियल तोड़ने? अरे, तुझे नई जिन्दगी देने आया हूँ, मैं. सिर्फ रूटी के लिए, तुम्हें अपने जिस्म को बेचने की कोई ज़रूरत नहीं है. आज मैं तुम्हें इस अंधेरे से बरी जिन्दगी से दूर ले जाने आया हूँ. समाज में तुम्हें मेरा नाम मिलेगा हूँ. रुक, रुक, बच्पन से ही शरारत करती आई हूँ, पढ़ाई तो की ही नहीं, समझ में आये ऐसा बोल. आप, वो कहना, मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ. शादी? महीने में कितना कमाते हो? इधर उधर हाथ मारके 15,000 महीने का कमाता हूँ, और किंग फैमिली से बिलॉंग करता हूँ. अरे पापरे, मैं इधर उधर गिरकर महीने का देड़ लग कमा लेती हूँ. इधर मर्दों का बोज उठाने वाले मिलेंगे मंगल सूत्र का नहीं. मेरा समय बहुत कीमती है. जल्दी आजा. अरे क्या हुआ? पैसे भर दिये ना? मैंने पैसे दिये थे तुम्हारा दिल जीतने एक लिए. तुम्हारा जिस्म नहीं. बॉस, इस धंदे में आये दो साल हो गए. पहले क्यों नहीं आया? मैं भावकर आजाती हूँ. तुम बहुत अच्छे इंसान हो. तुझे अच्छी लड़की मिलेगी. अच्छी लड़की हमारी है. हमारे पास भेज़ दे. प्लीज, हेल्प मी. एए, थैंक यू. प्यारे रावडी बॉइस, तुम्हारी वज़े से मुझे लड़की मिल गए. तुम दूसरी देख लोगा? एए, रुगजा. एक गंड़े के बाद छोड़ देंगे. अबे मैं उसे जिन्दगी भर साथ रखने की बात कर रहा हूँ और तुम घंटे की बात कर रहा है? प्यार बात की बात कर दोड़े की बात कर रहा है।. प्यार! प्यार प्यार! बहुआ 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 थैंक यू भाया भाया ऐसी सिच्टूेशन में हीरोईन हीरो को कभी भाया बोलती है क्या और इस सेकेंड हीरो भाया नहीं बोलती है सारी भाया अरे यह भाया भाया करके ओके बहन ना सिस्टर तुम्हारी कोई फ्रेंड हो तो मैं नहीं है भाईया एक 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 दो तीन तीन बॉइफ्रेंज हैं एची जा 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 बग अर एक बंदा रिलेशनशिप में है और पता नहीं मेरे नसीब में एक लड़की नहीं है तीन दिन से देख रही हूं यह इंसान घर के बाहर जाता ही नहीं पिचर देखता रहता है बस हलो राइटर सहाब उठिये जरा ची तेरी कोई जिन्दगी है क्या तेरे पास ना तो शर्म है हया है ना ही महबत है और ना ही फिल्म है बात कर मुझसे अरे मुझे ऐसे क्यों देख लिया यह लो सा है कि डाडी चोकलेट बेटी को चोकलेट भी नहीं दिला सकते हो कैसे एपिता हो पाल नहीं सकते तो पैदा क्यों किया लगया हाँ 7 विखिया 5 जा आ यहाइगा आएगा नहीं तो जाएगा कर्ण आना तो पड़ेगा हिए उसको ऐसे क्या देख रहा है? मकान दो तो भगमान रेंट मांगो तो शैतान दिखता है दिखाता हू आज तेरी ओमाइ गॉड़ वो देखे जोड़ दीजे कोई मेरे मदभ कीजी अरे ऐसे क्या देख रहे हैं? जाके बचाईए न अरे हम कैसे बचाएंगे वो बहुत बड़ा गुंडा है उसके पास गये तो हमी को मार देगा तू ऐसे घुसे में क्या देख रही है दिक्षा बैट लगाते है क्या ऐसे टाइम पर बैट लगानी है दम है तो लगा बोल उस गुंडे को रोक कर उसे बचाना होगा दस हजार का बैट मैं रेडी हूँ अरे ऐसे कोई बैट लगाता है क्या लाइफ में रिस्क तो होना चाहिए ना देखते हैं कैसे फेस करती है अब बता तुझे बचाने कोना आएगा हलो मैं छे महिने से तुमारा पीछा कर रही हूँ और तुम इसके पीछे पड़े हो बताओ जादा खुबसुरत कौन है ये या मैं पूछना क्या तू तो एकदम कमाल है तो उसे क्यों पकड़ा है छोड़ो उसे आपका पहुत शुक्रिया या डबल नाइन 6246586 ये मेरा नंबर है कल कॉल करना इवनिंग में कॉफी पिएंगे बाई 10,000 चुप चाप निकाल अरे तुने नंबर दे दिया मेरा नंबर नहीं है वो इसका नंबर है पागल हो है नवग्रा पूजा करवानी पड़ेगी राहु दोश की भी पूजा होगी काल सर्प की पूजा करवानी पड़ेगी इसके साथ नगर दोश की भी पूजा करवानी होगी वोई तो दोश है जो तेरे साथ धोखा कर रही है अगर ये पता लगाना है तो तुम्हें किसी से मिलना होगी कर दो तो तुम्हें किसी से मिलना ड्वम की भी पूजा भी रिमारादी वालमीखी जी ने चोरी छोड़ के रामायर लिख दी मैंने चोरी छोड़ी ना तो सबसे पहले अपनी बायोपिक लिखूंगा तो भारी समस्या क्या है बेटे बीमारी देखकर जो इलाज करता है उसे डॉक्टर कहते हैं इन्सान को देखके जो बीमारी बता दे उससे स्वामी जी कहते हैं और तुम चोर हो पकड़ लिया हाँ जो चुराय उसे सामने रखो सॉरी स्वामी जी यही मेरी समस्या है जो देखता हूँ वो चुराने का मन करता है और ये देखके जंता मुझे मारती है पुलीस को फोन कर दिया है पुलीस मुझे ढून रही है मुझे बहुत डर लग रहा है डर के वज़े से ना मुझे भूग लग रही है ना पानी पीने का मन कर रहा है रोमेंस करने जाता हूँ, तो फीलिंग ही नहीं आती है, यह तो फर्स्ट हाफ ही है, तो फिर सेकंड हाफ कैसा रहेगा स्वामी जी, तुम बूद बंगले में बंदी हो जाओगे, ना खाने के लिए खाना ना पीने के लिए पानी होगा, इतना भेहं कर रहेगा, तो फिर एं फिर से पकड़ लिया, चलता हूँ, स्वामी जी, मैंने कभी किसी का दिल नहीं दुखाया, कभी किसी को छोट नहीं पहुंचाई, मेरे नाम प्रेम है, लेकिन मेरी जिंदगी में प्रेम ही नहीं है, नाम में जो प्रेम है, वो जिंदगी में नहीं है, जिस लड़की के किया था उसी का श्राब तुम्हें लगा है बड़ों की सिर्जादा नहीं उनके पापों को भी बाटना पड़ता है टेक्नॉलिजी इतनी डिवलाप हो रही है फिर भी हमारे शास्तर और पुरान ग्रेट है आकर में तुम्हारा पागलपन खत्म कर और मेरे पागलपन का क्या रहे तो फोन स्विच आफ करेगी तुम्हें चुपचाब बेटा रहूंगा क्या चला हम अपना पागलपन करते हैं मैं अबला नहीं मैं सबला हूं यह मुझे मारती है तू चलो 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 दीचा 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 दादी आपके लॉकट ने मुझे बजा लिया सच में अगर लॉकट नहीं होता तो जिन्दगी में मजे के बिना मर जाती कहते हैं इंसान की इच्छा पूरी ना हो तो भूत बन जाते हैं ए चुप करो इस जमाने में भूत प्रित की बात कर रही हो नॉंसेंस यह क्या तु फिर से लाल पिली हो रही है तुम्हें लगता है भूत नहीं होते हैं जी नहीं तो चलो बैट लगाते हैं अरे अभी तो जान बची है और फिर से बैट की बात ए तु चुप कर तु बोल तुझे भूतों पर यकीन नहीं है इसलिए एक रात चमशान में गुजार कर बता अगर डर के मारे तु वापस आ गई तो जितना पैसा मैं हारी हूँ तुझे सब लोट आना होगा और फिर कभी दोबारा बैट की बात मत करना ओके डण आरे तु एक लड़की है खुबसूरत है रात में अकेली घुमेगी तो कोई तुझे छेड़ेगा उसका वे सॉलूशन है मेरे पास वो क्या डेवल्स युनिफॉर्म मैं राजभराने से आया हूँ तो दर्वासा खुला होना चाहिए अरे दादा का गए दादा बस तुम्हारी मज़ा से मेरी मेरी जिंदे की वरबाद हो गई है अरे यहां पर ना जो लोग है ना वो एक्सिडेंट से मरे होंगे हार्ट अटेक से मरे होंगे लेकिन तू तू एड़ से ही मरा होगा मुझे पता है छूटी दादी बड़ी दादी अरे स्मशान गाट में भी तुमने सेटिंग करके रखे और मेरा क्या मिट्टी के अंदर दबने के बाद भी ऐसी आवास है कैसे आ रही है मेरी शादी नहीं हो रही है और यह अंदर जाने के बाद भी यह सब कर रहा है काम देव तु सवर्ख जाएगा ना तु भी वहाँ पर नो एंटरी का बोड लगाएगा क्योंकि वहाँ भी किसी को छोडेगा ने ना अर अगर नर्क में गया ना तो वहाँ भी नो एंटरी का बोड होगा शुमन तुननन सब्सक्राइब तुझे मारता हूँ सुनिये जी, ऐसी कोई कहाने लिखो जिससे हमारी जिन्दगी कच सके मैं कर्जदारों के ताने नहीं सुन पा रही हूँ जल्दी कुछ करो, वरना हमारे बच्चे को लेकर मैं अपने मां के कर चली जाओंगी अरे, भूतों की फिल्में देखकर दिल नहीं बरा, जो भूतों की कहानी लिखने के लिए समशान जाएगा, डर से मर जाएगा डर की सोच भेंकर जगों पर ही जन लेती है अरे, यहाँ पर तो कोई मरा है, यह जगह सही है अरे, बापरे, यह बड़े चोरों को छोड़कर मुझ जैसे छोटे-मड़े चोर के पिछे पर जाते हैं शमशान, पुलीस से बचने के लिए, यही सबसे अची जगह है यहाँ कोई नहीं आता, आज की रात मेरी फर्स नाइट है अरे, बापरे, शमशान में कितनी शान्ती होती है ना यह कबर तो बेड़ की तरह लग रही है, थोड़ा आराम कर लेता हूँ समशान निशब्द है एकदम डराओ ना, दिल की धड़कने तेज हो जाए उतना भयानक नीले आसमान को सफेद चांद निगल रहा है आग की लप्टे हवा में तब्दील हो रही है, अजीब सी आवाजें आ रही है इन सारी समाधियों के बीच एक भूत सफेद साड़ी पहन कर फ्रेम में एंट्री करती है, छन छन की आवाज करती हुई, वो आगे बढ़ती है शांत समशान में एक साथ, सुखे हुए पत्ते हवा के जोके से उड़ने लगते हैं यह आवाज कैसी है, लगता है नीचे दफन हुआ आत्मी म्यूजिक डिरेक्टर है बाप रहे, लिखते हुए मुझे ही डर लग रहा है अर उसके बाद चन-चन, चन-चन राश, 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 राश रे बाप रे लाश चलो जबर इस पर हाथ चसेफ़ कर लेता हूं प्रप्र५्णी हे, 10 रुप्र॥्य, अर। छलो ठीके पी उतना, इक काम करता हूं इसे चंदा मत देता हूं कम से कम आपना अंतिम संसिकार करवेजाında यहीं बाइब बाइब निकलो चलती यहां से भागो रहे हैं अरे पापरे यहां लाशे पढ़ी हुई है अरे पापरे अरे पांडू मैं स्क्रिप्ट लिखने के लिए स्माशान आया था यहां पर यह प्रेट टेट बॉड़ी और सफेज साडी में बहुत भी है कहां चुपू कहां चुपू कहां चुपू अरे यह तो सुसु कर रहा है अरे क्या करूँ इसमें कर लाए भाई अरे बापरे भूत पेशाप ही करते हैं हाद यार पर यह तो भूत है हाँ भूत पापा आपको फोन आया है पाण्डू मैं यही पर मट जाओंगा यार यहां पर तीन भूत है पाण्डू एक काम करना मेरे पास बहुत सारी स्क्रिप्स रखे हुई है वो सारी बेज कर पैसे मेरी फीबी और बच्ची को दे देना भूत है पर खूबसूरत है तेरी शादी होनी है तो भगवान को जमीन पर आना होगा या फिर भूत को जागना होगा गुरूची ने जैसा बोला था यह सेट हो सकती है क्या आपता देखते हैं क्या होता है बड़ा खूबसूरत भूत है अगर पटी भी तो शादी कैसे करूँगा पहले पटाता तो हम ट्राइ करते हैं जैब आज मिलेगी मुझे अपनी आज अरे बाप्रे यह तो मेरी ही तरफ आ रही है भागो जैब भागो ओमाइगाड पता नहीं क्यों मैंने शर्ट लगा ली इस मोटी ने मुझे बुरी तरह पसा दिया है किसी भी तरह मुझे यहां से निकल नहीं पड़ेगा मैंने मिस इंडिया हलो अरे यह भूत मुझे फॉलो क्यों कर रहा है कहिए मुझे भूत समझ के मेरे पीछे तो नहीं आ रहा इसन मैं भूत हूँ मैं भूत हूँ मैं तुझे कुछ नहीं करूँगा उपर तो कुछ भी नहीं है यह भूतरी उपर क्यों देख रही है सारे रिष्टिदार उपर चले गए क्या मैं खून पीता हूँ और मैं मास खाता हूँ मैं चम्री उदेड़ देता हूँ मैं शरीर नोच लेता हूँ धिंकचिका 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 Same to you पापा आपका फोन आया है अलो पांडू वो तीनों भूत समझान के दर्वाज के पास खड़े हैं और मैं पीछे से आ रहा हूँ मुझे बहुत टेर लग रहा है यार पता नहीं कैसे निकल पाहूंगा यहासे यह भूत फोन पर बात कर रहा है पॉको इंसान लगता है पंडू है सुन...सुन...ढूón... ए LinkedIn तुझे देखकर मेँ टुझे बुट समझा मुझे देखकर तु मुझे बुट समझा तुम दोनों ने मुझे भी बुट समझा रहते ह primeira मेई भी बुट मिह हूँ मेरे हाथ युय हाथ हे मेरे पर भी सीधे है देखो मेरे पर सीधे है मैं नहीं मानूँगा इनको विश्वास दिलाता हूँ अरे ये भी इंसान ही लगता है भूत ऐसा नहीं करते है ये इंसान ही है इस ड्रेस में तो कैब वॉला भी नहीं रुकेगा क्या करो जल्दी वो तो गयब होगे भूत है न तो जंप करते हैं क्या कर रहा है तुम नहीं तो कहां जंप करो अरे ये वाला जंप नहीं यहां से भागता है चलो चलो जल्दी तुम लोग भी सुन रहे हूं यहां पर बढ़ी है यह पूर यहां पर बैटी है श्ष तुम लोग भी इंसान हो ना नस्दी कि वारे हो यह इसान है यह इसान है तो हम सब इंसान है मैं तो जारो यहां से अरे अरे जाती हूं अरे अरे निमाग बंद हो गया चलो हम सब साथ में चलते हैं यही अच्छा एड़ आए वहां पर देखो घर नसर आ रहा है वहां जाकर हेल्प मांगते हैं अंजान घर में जाना ठीक रहेगा क्या औरे मैं तो रोज जाता हूं मुझे प्यास लगए हैं जाकर help मांगते हैं ज्यादा से ज्यादा क्या करेंगी दरवासा बंद कर देंगी चले जाएएंगी आओ ना हम चलते हैं चलो वह आ ने रही हां आप चाहो तो डेवल हो सकता हूँ चपल देखिए मेरी उतारोगी तो खालूगा मैं बहुत डेंजरस हूँ मुझसे बच कर रहना वना लाइफ बरबाद कर दोगी जब भूती तो दिल दे दिया अब जब पता चला कि इंसानों तो ऐसे ही छोड़ दूगा क्या मैं देखो त लीडी सब्सक्राइब बहुत अंदेर है यार फैमिली वाले लगता है अंदर चाहिए अंदर कैसे बंद हुआ लड़किया हुआ के जोके की तरह होती है इसलिए डूर भी बंद हो गया क्या ये लड़की मुझसे पढ़ चाहेगी तु क्या कोई हीरो है हीरो नहीं हूं मैं बहुत बड़ा हीरो हूं चल फेकना बंद कर अनीबडी देर अनीबडी देर अनीबडी देर अनीबडी देर तुम्हारे ऐसे बोलने से कोई चलाएगा क्या मैं बुलाता हूं रुक जाओ भी अरे अंदर कोई है क्या अरे सुनिये कोई है क्या अरे बंगार बेच रहे हो क्या अरे स्वेटर हाई आयम प्राइम दिख्षा वह क्या कि नंदी बंदी बंदी नहीं नंदी एक दिन मैं नंदी अवर्ड लेका रहूंगा इसलिए अस्कर अवर्ड क्यो नहीं रखा राइटर वे डायलोग मारे तो मरे बाप रहा थेरा नाम क्या है आजाओ आजाओ सुबह होते ही हम अनर को क्या बोलेंगे वो पूछेगा तो क्या बोलेंगे मुसे इसमें बोलना क्या है सच्छाए बताएंगे और वो समझ जाएंगे तब तक हम लोग करेंगे क्या मैं बहुत टायट हो गई हूँ ठीक है ना जाकर आराम करते हैं मतलब हम सब जाकर आराम करते हैं बोलो ना खर तो बहुत बड़ा है यहां सरूर अच्छा माल मिलेगा सुबह होने से पहले लेके गयब हो जाता हूँ मसा आजाएगा अरे इस घर के बरतन भी नहीं चोड़ूंगा अरे बाप्रे तू चोर है उनर आएगे तो वो क्या बोलेगा वो बोली का ना दू मिनिट के अंदर सारा सामान अगर अपनी जगा पर नहीं रखा तो सामान के साथ ही बंगले में गाड़ दूँगा चोट इसी बात के लिए एकना ओडा डायलोग एक मिनट अब ठीक है ठीक बेहन पहले जाके तो कॉस्ट्यूम बदल इस सिन के लिए ये कॉस्ट्यूम सही नहीं है ये तो एकदम फ्रेश लग रही है ऐसी लग रही है जैसे सुहाग रात के दिन अब तो जरूर बदलूँगी बद दूसरे कपड़ नहीं है ना हाँ वो तो है एक मिनट जोर कहीं के ये लीजे चलेगा ना आप डेविल ड्रेस में भी कमाल लग रही है तो सिविल ड्रेस में तो अच्छी लगेंगी अची कवीता है तु मेरी मैं तेरा हम एक दुझे के अरे बाप्रे डीसेंट बन मेरे बाप्रे कितनी महनुद करनी पड़ती है 58, 59, 60, 61, 62, 63 वाट्स दिस? एक्सरसाइज इसे एक्सरसाइज नहीं, एक्स्ट्रा बोलते हैं इसको भी पता सर गया है अरे बाप्रे, क्या देखती है ये खेल, खतम, दुकान, बंद मैं यहां बीच में सोचाता हूँ अरे प्रेम, लाइफ में फॉर्स टाइम इतनी करीब कोई लड़की सो रही है वो भी इतनी खूबसरत है पता दें यह अब तक कहा थी इतना टाइम वेस्ट हो गया मेरा जाकपोट ही मिल गया दादाजी कर दे किस चंपल तो नहीं मारी की मुझे सिंति की पर तू इसकर आएगा ते पकवान करीब हाज़ा अपी वो काँ से लिगे यह ट्राफिक जैम हो गया अब किस करता हूं रड़ी वान तू इस यह कैसे हो गया पर सी एपी जुए हागा मैं बस्तरफचा आज़ादा आप टीक है तुम्हें कोई आवाज सुनाई दे रही है क्या हाँ मुझे सुनाई दे रही है मुझे भी सुनाई दे रही है लगता है किसी के रोनी की आवाज आ रही है शायद ऊपर से चलो जाकर देखते हैं घर तो बहुत बड़ा है यार आंगा लेका है सॉरी आवाँ चल्दी यह किसी को बांद के रखा है यहाँ अरे बच्ची यहाँ जल्दी जल्दी आपना आराम से वाटा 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 उच्जाओ टेंशन मत दो पानी प्यो बेबी कौन हो तुम और यहां क्या कर रही हो अरे लगता है बचारी गुंगी है लगता है किसी ने इस बच्ची को किड्नैप किया है किड्नैप तुम्हें कैसे पता दिख नहीं रहा क्या जो किड्नैप करेगा वो बोर्ड लगाएगा कहीं से बांग कर इसकी मा को तो नहीं ले गए तुम्हें मैंनर्स नहीं है क्या कुछ भी बोलोगे चलो बीबी चलते हैं सुबह होते ही बच्ची को पुलिस के अफाले कर देंगे बस करें मैं नहीं आँगा पुलिस चेशन अब चोर तेरे बारे में नहीं बताएंगे वहां मेरी फोटो होगी ना तू इतना फेमस है क्या और नहीं तो क्या सब बक्वास रोग है मतलब रिस्पॉंसिबिलिटी तो ह जाहि etcetera। वहां पर सोचाओ ठीक है ना है नकटेशन वहां जोयाम कर रहा है लेकिन पणे कि नहीं वह अटेख लोगिंगे घर नहीं है हम समय करना हुआ करें दंदरत आहिं कि यह रात इतनी फिन और आवनी गुजर रही है सब कुछTo ठीक है है कर्ऽा कर rein तुम सब का मूड बदलने के लिए में एक स्टोरी सुनाओ सीन शुरो होता है टीनों सो जाते हैं कहानी खत्मों गई चल सो जा चल सो जाना भाई बेकार आत्मी हट सो जाना तुम्हें सुनाओ तुम्हें सुनाओ भूं क्या एक ने में सो रहा हूना अरे प्रेम तु अपना काम भूल रहा है डिस्टरब किये बिना अपने काम पर लग जा कितनी खूबसरत है अपनी अपनी है तेरी किसमत अच्छे यार क्या बैक्राउंड है कि तु सो रही है अरे प्रेम अगर मारेगी तु मारने देना शायद शादी तो इसे के साथ करूँगा है तुम चीखी क्या नहीं तो तुम मेंसे किसी ने चीखा होगा मैंने नहीं मैंने भी नहीं लेडिज वोइस थी पक्का तुम क्यों आए हो यहां पर तुम बात कर सकती है क्या पहले तो गूगी थी आप जबान खुल गई तेरी ऐसे आंग क्या दिखा रही है हाँ एक लगाऊंगा ना तो बत्तिसी नीची आ जाएगी यांगी चुप करो चिलाओ मत बच्ची है जाएगी बच्ची है इसकी चीक सुने तुम ने इसकी चीक सुनके तो मुर्दे भी जिंदा हो जाएं चोटी बच्ची बोल लिया इसे तो मैं पता यह तुमसे चिपकने की कोशिश कर रहा था अरे चुप रहे न जब भी सोने जाता ओं कोई ना कोई जगा देता आब बोलो कौन हो देंदो असली मैटर क्या है बोलूना मेटा वोलूना वोलूना दोलना बोलती क्यूने बोलना जो हाथ क्यों दिखा रही है वॉलिंग करना चाहती है क्या चोटी बच्ची हो, बड़ों को ऐसे मारते हैं क्या? गलत है ना, चलो बाफी मांगो मांफी मांग ने बोला, तो मेरे कालों की धुलाई कर दी यहां पर फटी बड़ी और तू लेक्चर दे रहा था यह, यह सब क्या है, हां, बहुत ज्यादा हो रहा है बड़ों को ऐसे मारते हैं, तेरे क्लास टीचर को बताऊँ मैं, कौनसे स्कूल में आ तो बहुत अच्छा है है तो, हलो, ठीक हो ना, रुकिया, मैं उससे बात करता हूँ, हिम्मत है तो, फिर से मार कर देखा, फिर से मार कर देखा, फिर से मार कर देखा, मैं फिर से उसको देखता हूँ, इस बार तो मैं, बार बार ऐसे मार खाके मेरे उपर गिरना चाहते हो, अच्छा, तो तुम हैंडल करोगी इसे, तुम लोग हैंडल नहीं कर पाए, तो मैं कैसे कर पाऊंगी, समझ में आ रहा है ना, ये लोग तेरे क्या लगते हैं, कुछ नहीं कहती है क्या, तेरी मा तुझे कुछ नहीं बोलती क्या, वाव, क्या बात कर रही है तो, अब इस सीन में हम में से कोई भी एमोशनल नहीं होगा, ये, जाकर रसीले क्या, इसको फिर से बांद देते हैं, मैं कोई जानवर हूँ जो बांद कर रखेगा, अच्छा, तो तेरी हिम्मत कैसे हुई, जोड़ाओ, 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 ज ये मेरी बीटी है तो इसकी मांमी कहा है मेरे घर पे है मेरी माँ कहा है तुमहारी बाद पर प्लट रही है ता सच बता कौन है नहीं तो बहुत मारूँगा मला मारनार, तावेरिला रागेल, मुझे मेरी आई चाहिए, आई चाहिए अरे अब आपरे, यह तो बहुत बड़ी नाटक बाज है, यह हमको नचाएगी, कुदाएगी, रुलाएगी, पीटेगी, जो मर्जी वो करेगी अरे देखना में इसकी तावे, तो तो म मज़ा चाहूंगा इसे मैं देखना, मैंने कहाना मज़ा चाहूंगा, मुझे मारा तुने, मैं बताता हूँ अभी तुझे, रुखजा एई, इधर देख, इधर देखना इधर देखना हालो तरशकुप, आपका हमारे इस प्रोग्राम में स्वागत तु स्वागतम, हमारे इस दुनिया में बहुत सारी अद्बु चीजे हैं और इन अद्बु चीजों को हम गाने ध्वार आपके घर लेकर आ रहे हैं, देखे और देखकर आनन लीजे और अपने फीलिंग्स को में स्वारा शेयर कीजिए तेर के बिना प्रोग्राम शिरू करते हैं हाई अबरीबारी आपके सामने आ गई डेरिंग अडशिंग एंग्री एंड ब्यूरिफुल आप सब की मेरी मेरी है अरे एंड़ी आपका इंट्रव्यू लोग अभी तो कावेरी कहा था अभी मेरी कह रही हो मैं क्या पूछ रही हूं तू क्या बोल रही है सवाल मत कर जवाब दे यह क्या है ना दोटोटोपि बीजा पढ़ जाओ, कैसे बात करीए, क्या है, ऐसे लंगळा के चल रही हो, मुझे मारा तूने मारेगी बड़ के जाफनन वहां, क्या कुई राटक चल रहा है , यह तेरा णाएक है नट तु एंकर है, एंकरिंग करने वाली है, जहां तु एंकरिंग करती है उस चैनल का मालिक हूम है, तेरी एंकरिंग के वज़े से चैनल बंद हो गया, अब मुझे चाय समोसे बिचने पड़ रहे है, समोसे ले लो, समोसे, तेरी एंकरिंग के वज़े से ने चैनल बंद हो गया, चल जाके वहाँ बेचा, जाके बट, बैटना, जाओ, बड़ियाई नाठक करने वाली अरे चुरू के राजा कमाल कर दिया, उदो चुपी हो गई और नहीं तो क्या, ऐसे बहुत से लोगों को मैंने समाला है, मेरे सामने सब की बोलती ही बंद हो जाती है आप जिसने कोई नहीं मम्मी नटराज, साक्षात शिव रूप है इस रहाटना साइस है तुम दुरों के बीच में नहीं आउंगा मैं ठीक है चुपकर स्वर मेरा रिद्य है संगीत मेरा प्राण है नाट्या मेरा शरीर है और नाट्या मैयोरी इस महालक्षमी का लक्ष है एक इंसान के अंदर इतने वरिएशन्स मेरे अंदर झाफी वरिएशन्स हैं देखोगी क्या अबे तेरे बारे में नहीं, इस लड़की के बारे में बोली है, अभी ते तुम्हें सौज भी नहीं है, क्या, ये mental है, mental, पागल लगती है, दिखने में बोली-बाली लग रही है, इसके मावाप इससे परेशान होकर के हाथ-पैर बांध करके कमरे में बंद कर दिये थे, वो उपर से एंकरिंग, नाट्ये महियूरी पुरसकर चाहिए तुझे, नेकर नेकर तुझा, भाई तु चुकर, मैं देखाँ, रो क्यू रही है, तुझे रोता हुआ देखके लग रहा है, जैसे तेरा कोईनूर हीरा चोरी हो गया हो, रो ले, और रो, रो रो के नदिया बहा आदे तु तेरी तो, क्या हुआ गुषा आ रहा है क्या, कौन से नक्षट में पैदा हुई है, सच कहूं तो तेरे जिसी रल्की पैदा ही नहीं होनी चाहिए, अगर पैदा हो भी गई तो उसे पेटी में डाल करके ताला बंद करके नदी में फेग देना चाहिए, अबे, यह क्या है, इस सिच्वेशन में तुझे रास लीला सूझ रही है, वहाँ वो हम लों की पिटाई कर रही है, और यहां तो अपना मूट बना रहा है, अबे, क्या सच में भूत होते है, इसका मतलब है कि मैं शर्थ हार गई, अरे मेरी सुना, यहां पर जान जा रही ह और तुम्हें शर्थ की पड़ी है क्या, तुम्हारी सासे खीच-खीच-खीच-खीच-खीच कर, तुम्हारे चित्ड़े कर-कर-कर करके, तुम्हारा खोल सर-सर-सर करके पी जाओंगी, पीच-खीच-खीच-खीच-खीच-खीच‐ट अधर नहीं कि इधर जाना इधर नहीं चोड़ा आए कोई नहीं नहीं देखेगा अरे यार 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 याँसे चलते है चलो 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 अरे यह तो हमारा पीछे नहीं चुड़ रही है देखो हमने तुम्हारी मदद की है ना प्लीज हमें छोड़ दो मदद करते हैं धोखा देने के लिए बिना सुआर्ट के कुछ नहीं करता है कोई आखिर में सगी मा को भी पैदा करते के नाते खाने का टुकड़ा फेग देते हैं समझें यार के लिए नहीं तुम लोगों को जिन्दा नहीं छोड़ूगी ओ मैं गाड यह लड़की बहुत पावफुल भूतनी है सच कह रही हो मरने से पहले शादी कर लेते हैं कुछ भी में बना रहे हैं परेही हालत को समझो एक काम करते यहां से बाग चलते हैं अगर इस भूत से डरेंगे तो डराएगी हमें हिमत से काम लेना होगा रिप्चा नीचे कीजो मुझे हुआ है है अंधायी आपका पौन आया है डाडी आपका पौन आया है mam Ninja मेरे आई-बाबा कहा है मुझे नहीं पता त्रें मालूम करनें भी आई-बाब को हैं बता नहीं मा बाब करें मत त्रें मात रहिक नहीं मैं बसक्ता हूं हर एक बच्चे की एक मा होती है और बाप उसका चाहे पता ही ना हो मतलब हर एक ब़े का पिता भी होता है माँ देवी होती है और पिता पिता भगवान और तुम भूत तुम देवी हो छोटे वाली देवी मुझे उस देवी और भगवान से मिलना है प्लीज मिलवादो ना भगवान और देवी यहां नहीं रहते ना वो तो उपर रहते हैं मतलब मेरे आई बाबा मड़ चुके है तुमने मारा है क्या नहीं नहीं बोलो मैंने नहीं मारा बताता हूँ बताता है तुम्हारे मापप जिन्दा है को नहीं पर है बताओ वो तुम्हारे पिटाजी है तुम्हारे सघ्टाजी है वो पापा पापा मैं अफ़ह थेंक्स भाई तुने बचा लिया इत्तु यही बोल रहा है ना ठीक बापा बेटा मुझे चोड़ कर क्यों चले गए थे बेटी तुम्हारी शादी करवाने के लिए मैं पैसे कमाने के लिए गया था पापा पापा हां बेटी मेरे आई दहाँ है आई चाहिए बेटा इसने तो मुझे पसा दिया हाली मेरी किसमत किसे तो बच्ची की मा बना दिया देखते जो यह उसे मा बना के ही छोड़ेगा आई और मुझे और मुझे आई ये दोनों कौन है क्या इन दोनों ने हमें अलग किया है इन लोगों की तो बेबी अब तक तुम्हें याद ने आये कौन है यह तुम्हारे मामा है और यह चाचा अधर क्या खड़े विधर आओ ना यह तो अपने आप से बात करिये तब तक आप यह निखल जाते वर ना कुछ और प्लान करना पड़ेगा चलो बेबी बहुत खेल लिया ना कल स्कूल भी तो जाना है चल कर सो जाते हैं चलो चलना निकलते हैं याद रोप जाना या जब वो सो जाए कि उसके बाद हम चले जाएंगे क्या बुला उसमें मुझे नहीं समझ में तुझे कैसे आएगा चलो कौन हो तुम लोग तुमारी मा तो फिर मुझे कच्रे के डबे में क्यू फेगा पहले मुझे पैदा किया और उसके बाद कच्रे में फेग दिया तुम जैसे लोगों को चीने का कोई हक नहीं मारोगे इसमें तो केरक्टर बदल दिया आर कुछ करने ही तो झहां अभाद आलेड़ी पो पोन ही अहां खुरत शल्डी करना अ nat अ तद्धीम तक धीम तक दुमने थो किता बडिया डांस किया है, मेरी बात मनो, अगर किसी विध्वाल ने देखा होता, तो हाथ के साथ पहरों में हत्कडी पहना देता, हत्कडी सोने वाली मत्तो, अरे यह क्या चाने, अगर असली डिरेक्टर होते ना, तो हरी एक भूत के मुवी के पार्ट टू पार्ट थ्री पार्ट फॉर सारे के सारे बना देते और सारे के सारे में तुम्हें ले ले लेते पता है तुम्हें अहां रविंद्र हॉर में प्रोग्राम होता और सुमन को आंकर रखते सुमन को अगर आंकर रखेंगे तो मेरा क्या होगा मेरे होते हुए सुमन की कोई जरूरत है क्या अरे यह क्यों बोला जल्दी बोलो मेरी आंकरिंग अच्छी है ना सुपरब भाई तो फैंटेस्टिक यही तो मैं कह रहा हूं मैं दप्रोई आसम सलीट है तुम्हें मेरी क्या एंकरिंग करती है क्या कहते हुसे कोईल की चिरह तु कवे के आवाज निकाल रहा है क्या पता होगा कि मैं क्या बोलना हूँ कितना जूट बोल रहा है शर्म भी आती अरे शर्म तो कब की छोड़ दी है बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे अब इंटर्नेशनल आंकर तुम्हारे इंटर्व्यू लेगी अगर कोई गलती हुई तो तुम्हारी जान जाएगी वाव नाइस पैर नाइस बोल रही है और तु येस बोल रहा है अरे पूछ रही है जवाब दो येस येस तुम दुरो कब से साथ हो बस अभी कुछ देर पहले से ही तो अभी नेक्स्ट प्लान क्या है नेक्स्ट क्या है ना पहले हाँ पहले शादी उसके बाद शुहाग राथ उसके बाद बच्चे वाव, what a planning. All the best. Thank you. Hi. आप क्या करते हो? मैं राइटर हूँ, फिल्में लिखता हूँ. ओ, अच्छा, क्या-क्या लिखा? आधी रात, भूतों की रात, फार्म हॉज में धमाल और रहोगी या जाओगी, सुबह होगी तो मज़ा आएगा, ऐसी फिल्में लिखता हूँ. ये फिल्में कब आई? बस आने ही वाली है, थोड़ा राइटिंग बागी है. वाव, all the best. तेंक्यू. नेक्स्ट, तुम्हारा नाम क्या है? बोलो, तुम्हारा नाम क्या है? कन्हिया. तुम मुडली कहा है? घर पे है, लेके आऊं क्या? रहने दो, तुम क्या करते हो? चोर बोलूँगा तो हवा में उड़ा उड़ा के मारेगी. मास्टर, मास्टर हूँ. मास्टर ही हूँ. मास्टर हूँ. एक्चुली, मेरे पास बहुत सारे बच्चे हैं. माइक लगाओ ना, बेटा, एंकर हो तुम. मेरे पास पढ़ने वाले बच्चे डॉक्टर बन गए, इंजीनियर बन गए, लायर बन गए. सच का हूँ तो, गुरुकुल में आकर वो मेरा नाम लेकर भजन करते थे. मेरे नाम से प्रसाथ तक बाढ़ते थे. ये सब पेपर में वीचा पता, तुमने नहीं देखा? मतलब, बच्चो को पढ़ाते हो, गुरु हो तुम. अभी बताया ना तुम्हें? तो फिर क्यों ऐसे पोची हो कि मैं गुरु हूँ? गुरु देवो भवा का मतलब क्या है? पता नहीं है क्या? मैं हूँ ना? मुझे पता है, गुरु देवो भव मतलब, गुरु भावना में बहचाते हैं. क्या मुद्या? समझ गई ना वेटा? गुरु देवो भवा का मतलब, गुरु भगवान के समान होता है. रैंक बढ़ा दूंगा रात में आँ, लड़कियों को नरक दिखा रहे हो तुम लोग, अबाब गलत कर सकती है, बाप गलत कर सकता है, भगवाद गलत कर सकता है, लेकिन तुम गुरु कैसे गलत कर सकते हो, बेबी, गुरु पर हाथ उठाओगी, अपनी आई की बात मानो, छो बात करो ना, बिटा, बेबी, चोकलेट, आइस क्रीम, चिपस, वेफर, बरगर, पीजा, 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 मुझे पासत है, पचपन से एक पार भी नहीं काया, मुझे पीजा चाहिए, बिजा है, पीजा नेयता तो दिस्ता क्या चाहिए बैटा क्या चाहिए को हैर्पर ने पार में इमें हिखाते pastor के ये हम लेके आता हो थैंके नवेक्रों में तुम्हें है एक बर अगरिकों न इक अए इस पर लो पलूका एक कामकरता हूं अपनी पूद्धी कलिए आठा रहे लेकर या अगरित कर सकते हो ना हम जाते हैं काउंटर पर ओर्डर कर आजाते हैं पर और दे सकते हो इंटिलिजिट मेरी भाजी यह जो करता हूं यह बाई आपको किसी दो जा किस कर तो बोल रहे हो जराब इस्जद मान मर्यादा शर्म है या बलड प्लेट प्लेट कुछ है कि नहीं तुम्हारे पास लिला और आयाशी के लिए कोई टाइम वाइम होता है कि नहीं इतना बेश्यरम कैसे हो सकते हो तुम यहाँ पर यह बच्ची हमारी वाट लगा रही है और तुम इसके जरीए इस बच्ची को फसा रहे हो बेटी तुम्हारे चाचा जी कुछ कह रहे हैं सुनो चाचा जी किस कर दो मा किसी दो नो मैं नहीं मानूंगा चाहे तुम कितने भी केरेक्टर बदलो मैं यह पाप नहीं होने दूंगा अगर कुछारी यह भवान का परसाद खा जाए तो लोग क्या करेंगे तो इस को खाना चाहता है हां में सब्सक्राटी आधाने मामा जी कुछ बोल रहे हैं देखो 疫ी देखो ही इतने मार खाने के बाद अ slightly दो देखो ना बेटी मा मुझे पपी दे रहे मं किसी कि दो ज़ए सच में ये बहुत बड़ा कमीना है नर्क में जाएगा नर्क में ये पीजा ये क्या ये तो भूखे कुट्टे की तरह खा रही है सब्सक्राइब ये बापरे 25 साल की लड़की को 15 साल की बेटी ये कैसे हो सकता बच्पन में धना-धन कर दिया थे चाना पक्वास मत कर कोई ऐसे कुट्टिक तरह खाएगा तो पक्वास ही निकलेगी ना सर लगते है तुझे ऐसी आदत है सर मेरी आदत पर ना जाएए बढ़ी आसी रेटिंग दे दिजे मा बाहर जाके पक्वास कर लूँगा रेटिंग भी आपको बेबी ही देगे बेबी बोल के देख ओके बेबी छोटी बेबी थूस्ती भी बात सुरो ना बेबी इधर देख तुईटिंग बंद करके मुझे रेटिंग देदे अरे यार इस वक्ति इसका कॉल आ गया मैं कॉल लेकिया तो तो ढूसती रहे आ बोलो ज्यादा पैसे है क्या जब देखो मुझे फोन कर देती हो अच्छा कुंडली बिला रही हो मिला लो देखना 36 में से साइंटिस गुण मिलेंगे मैं हुई ला जवाब तीसरा महिना ये बात तुमने दो महिने पहले क्यों नहीं बताई कोई बात नहीं जाने दो चौथा महिना होते ही निकाल देना नहीं निकालोगी, तो क्या बच्चे को पालोगी, उसे अलललल करके लोरी सुनाओगी, उसे जाके केचरे में फेक दे क्यो और अपने आप कैसे बंदो गया, सर अभी तो शोय स्टार्ट होगा अरे, पीजा इतना बड़िया था, खाते ही तुम खड़ी हो गई, stay tuned, I'll be back, मैं जरा पूछताच करके आता हूँ बेबी के डैडी, बेबी की कंडिशन ठीक है ना, भाईया, ये बेबी, बेबी नहीं है, पागल है, उससे भी उपर, पिशाच है, उससे भी उपर, भूत है, उससे भी उपर, चुड़ायल है क्या, उससे भी उपर, अब मैं सब समझ गया, ये है मोंजली का, तुम बाल ऐस तुम एक बर और सुसु कर दूंगा ऐसा मैं कुछ नहीं कहने वाला मैं हूँ एवन एक्सप्रेस और शकल्स हूँ लवली बॉय पता है इस शहर में जितने भी बड़े-बड़े भूत है उन्हें भागाने के लिए मुझे ही बुलाए जाता है इधर देख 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 तेरे और मेरे बीच में कोई भी प्रब्लम नहीं है मैं दूसरे गाम पे जा रहा हूं तो अपने बालों में तेल लगा चोटी बांद के बैट जा कहा जा रहा है अरे यार हर बार भूत का सेम डायलोग होता है सुन-सुनकर मैं पक्या हूँ फूर क्या रही है मैं अभी बताता थेलिता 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 गळ्दान मुडिनी अरे आवर मारमुत्ष रूत्स द्रूर्स देर आतिनि पर जुक्तो मार रहिए पर में मार्स्टन डरता नहीं हूँ आप मोँत्चे बाहर भांचते को दोब इसे रही जो सर्ण, हैं अजय हो जो लेल, हो जो दो हो प्रेति बाधा निवाराने कटितितं मत्कक्षरम, निराधम, ओमफट ए स्वामी, तेरे मंत्र से डरने के लिए केली नहीं हूँ चार शक्तियों की मैं महाशक्ति हूँ कौन हैं वो चारों? नाजिया महालक्षमी, मैरी, कावेरी ना तो कोई मा है और ना ही कोई पिता है और दुनिया के लिए हम बोज हैं इसलिए हमको अनाद कहते हैं हाई, ग्रेट अंकल, मैरी इस कमिंग क्या है तेरी शरारत? यह शरारत नहीं, इस माई गोल अब तुम सब का गोल क्या है जान लेते हैं बोलो लक्षमी जी मेरी जिंदगी निर्त्य है और मैं बहुत बड़ी क्लासिकल रांसा बनना चाहती हूँ इस आश्रम और तुम्हारा नाम रोशन करूँगी और तुम्हारा गोल क्या है नाजिया मैं बहुत बड़ी पुलिस ओफिसर बनूँगी जो हमारी तरह बच्चे को सडको पर फिक देते हैं उन्हें गोली मार दूँगी अरे बापरी, और तुम्हारा गोल क्या है यह कलेक्टर बनना चाहती है ओके, गुड़ लग यह क्या है? आई बाबा में और हम लोग को है तुम सब लोग मेरी बेहन हो नमस्ते नमस्ते लाइए मुझे दीजिए आप सब लोग ठीक है ना? हम सब ठीक है सब के लिए एक गुड निउस है और वो क्या है? मेरा एक एनराई दोस्त है, बहुत पैसे वाला है उसके पास कोई बच्चा नहीं है अब वो किसी अनाथ बच्चे को गोद लेना चाहता है मैं नाजिया को उनको देना चाहता हूँ आप क्या कहती है? उपर वाला वर्दान दे रहा है तो हम मना क्यों करेंगे? नाजिया, तु बहुत किस्मत वाली है अब तुम्हें कोई तकलीफ नहीं होगी तु महरानी की तरह जीएगी आप सब का सपना पूरा करना ही मेरा उद्देश है नाजिया कल सुबे तैयार रहे न, मैं लेने आऊँगा हमारा कोई नहीं था, ऐसे में डैडी हमारी जिन्दगी में सूरे उद्दे की तरह आए हमारी जिन्दगी के सपने पूरे होंगे हम सब एक नई जिन्दगी जिएंगे ये सपना देख रहे थे, हम बहुत खुश थे अरे ये क्या है? ऐसे क्यों बैठी हो? नाजिया की फोन का इंतिजार कर रहे है अब तक तुम लोग नाजिया के बारे में सोच रही हो वो तो देश छोड़ कर चली भी गई होगी क्या वो यहां की बतकिस्मती को याद कर रही होगी? वो तो अपनी जिन्दगी जियेगी, उसको जीने दो चलो, जाकर सोजाओ वो जहां कहीं भी रहे, खुश रहे यह हम प्राथना कर रहे थे नाजिया की तरह महालक्षमी भी हमको छोड़ कर चली गई ऐसे क्या सोच रही हो तुम? क्या देख रही हो बेटी? यह भी अपना ही घर है तुम आराम करो, मैं अभी आता हूँ हाँ, जाओ डैडी, डैडी, डैडी वो देखू कौन है? इस दुनिया में सबसे कीमती चीज़ क्या है? अउरत का शरीर और मैंने तुम्हारा शरीर उन्हें बेच दिया है डैडी? भाड में गया तेरा डैडी और तभी, तभी हमको पता चला हमारी प्रती उनका कोई प्यार नहीं है उनका अपना बिजनेस है, जो हमें कटपुतली की तरह दूसरों को बेचते हैं तेंक्यू अंकल बहुत अच्छा इंडिटेंडमेंट दिया आपने डैडी से कहे कर आपका काम करवा दूँगा आपका बहुत अच्छा काम है पार्टनर अनाथ फुलो को हमारे बिस्तर पर सजा रहे हो और कॉंट्रेक्ट पर कॉंट्रेक्ट लिये जा रहे हो बहुत बढ़िया और कुछ दिनों में उस करोडों के आश्रम पर कबजा करके उसे बेच देंगे और मज़े करेंगे बहुत गलत है, वो आश्रम तो सोनी का अंड़ा देने वाली मुर्गी है ऐसे अनाथ बच्चे पैदा होनी चाहिए, वरना तुम्हारा क्या होगा? इनकी समाधी पर ही तो हमारा महल बनेगा पार्टनर, उस रोड कॉंट्रेक्ट के उपर मिनिस्टर का छोटा साइन करवा लेना चोटी सी साइन करवानी है तो उस मिनिस्टर को चोटी सी बच्ची चाहिए होगी, पार्टनर मेरे फूलों के बागीचे में अभी बहुत सारी कलिया है साम जी, साम जी, चोटी बच्ची है, आपकी बेटी रेसी है जी चाहत के आगे हांच जोटी हूँ, उसे छोटी जी जी, साम जी उसे छोटी जी जी, दीडी, बोलो, पुझे मान देगी, डीडी आचेंता नहीं है, दीडी, ये लोग पुझे मान देगी ये, जल्टो रख, ठूट रख, खायए क्या हुआ तू क्या बूल रही है क्या है ये तो कुछ समझ में नहीं आ रहा तेरी सहेलिया चली गए इसलिए तू पागल हो रही है क्या चल आजा आजा मेरे साथ चलो आओ आजा मेरे साथ हुआ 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 हु मैं एक बच्ची को लेकर आ रहा हूँ लगता है यह सब जानती है इसे गेस्ट हाउस में बांद कर रखना हूँ इसलिए इसलिए मैं एक आत्म शक्ती बन गई हूँ बदला लेना मकसद है सर आपने जिस लड़की को बंद किया है उसके अंदर भूत आ गया है सर बहुत ही खतर ना कहा है सर हम यहाँ पर नहीं रुख सकते यही है यही है बचाने वाले नहीं काट लिया हमें कट पुटली की तरह बेज़िए हम परत्याचार करके हमें मार डाला अनात का मटब क्या समझता है जीरे नहीं देंगे हम किसी को भी जीरे नहीं देंगे जो अन्याय हमारे साथ हुआ किसी और के साथ नहीं होगा मार डालूंगी सबको मार डालूंगी क्या चल रहा है ये कुछ भी सुनाए जा रही है और आप इसके साथ हुँँँ कर रहे हो बांदो इसको तुम्हारी कहानी सुनकर तुम्हारे लिए सानुभूत यह है परन तु अपने कर्तवे से पीछे नहीं हट सकता आत्मा के लिए इस धर्ती पे जगह नहीं है ओम यम ग्लीम भूत प्रेद विलाशाय प्रेद बाधा समात्व ओम भगवती नमा ओम प्रेम स्वावा पंदी हो जाओ ओम शाम दे शाम दे बोल अब क्या कर पाएगी मेरा धंदा भलता फूलता है औरत के शरीर से मैंने उसके जरिये ही काम्याबी हासल की है आश्रम की सभी लड़कियों मेरे धंदे के लिए इस्तिमाल होंगी अनाथ बच्चों को देखकर तो किसी को भी दया आ जाती है पिता के स्थान पर तु घिनों ने काम करता है तु इससे क्या बात कर रहा है एक एक को पकड़ के मारते है यही कहा ना नहीं आद आ जानी चाहिए नहीं छोड़ेंगे किसी को नहीं छोड़ेंगे सबको मार डालेंगे क्या तमाशा देख रहे हैं तुम लोग खतम कर दो इनको ले जाओ अरे पापी अब तक जो गल्तियां तुमने की जो पाप करके राक्षस बन गया उन्हें छोड़ दो असलियत जानने के बाद तुम भी नहीं बचोगे सर इसने मुझे कई बार दोखा दिया है आज मौका मिला है इसे मुझे देखने दीजे सर देख सकते हो आज मुझे को आज मुझे बच्चे बाप का घड़ा भर गया है दुष्ट केख बाप का घड़ा भर गया है अब भाहँ! मुफ जो हाँ! भाहाँ! भाह! अँआ! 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 रिया! रिया! अए! आप बिल्कुल सही समय पर आएं स्वामी जी, हमें इन भूतों से बचा हिए अहम ब्रम्भास में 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 ए बच्चो जैसी आत्मा उसके शरीर को तुम लोग छोड़ दो नहीं तो ये जो तुम्हारा भला चाहते हैं ये चारों ये भी तुम्हारी तरह मर जाएंगे मेरी तपस्या से जो दुष्ट शक्ती मुझे मिली है उसके सामने तुम कुछ नहीं हो क्या बात है स्वामी अगर आप जैसे लोगों का साथ हो तो इनसान कुछ भी हासिल कर सकता है स्वामी जी अब और देर नहीं करना चाहिए कि इन आत्माओं को दफन कर दीजिए हूँ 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 दफन हमेशा लाशों को किया जाता है तुने जो किया वो पाप है और उसकी सजातों में सरूर मिलेगे दुष्ट शक्ती चाहे जो भी कर ले दैव शक्ती से बड़ी नहीं हो सकती दैव शक्ती वो तो कब की खत्म हो गई क्या कोई भगवान आया है कभी पर मेरे बीचे कितनी सारी शक्तियां है देखो ये कल युग है हमारा युग है आकाश बातल हर जगा हमारा अधिकार है गलत है स्वामी रावन का वद करने के लिए राम आये कोरों का वद करने के लिए क्रिश्णा आये और आज यहां इन अनात बच्चियों की रक्षा करने के लिए बहुत सारी आत्माए एकटा होने वाली है क्या ये आत्माए हमारे साथ युद्ध करेंगी दुष्ट शक्ति और आत्म शक्ति का युद्ध तुम जीत सकोगे और वैसे भी कहां है कहां है कहां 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 है आने के लिए कहो बुलाओ बेगुना आत्मा जो समय से पहले मर गई वो आत्मा है जिनके साथ अन्याय हुआ है जो नहीं चाहती कि ऐसा अन्याय किसी और के साथ हो इस राक्षास के साथ युद्ध करने आओ आजाओ फकल दो पुटार कि अफ आर दो टुटार कि अ एक रव्याल विल है अ से अपलने कि अव्याद कि अव्याद राय् पुह अभूँ आख जो चुछ सब्सक्राइण सत्वारा आए कालशम्नू निन निम्स्राइण सब्सक्राइण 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 प्रुप्टी गुडिल देख चराचर कांपय नर्दी देख धर धर बन के पैली आय चकल छुंड में आया हम दुमर बन के बुट्यू आया है पहर शमन बस आया है कहर बच दजाय तजाय गई तर तमत में दुपाई ये बुदर शस्त्र बन के आया हुस्वयम प्रुप्री आज जी आज आज ये अलिंदा अर्माहर बोलो पके बापी यूंग चैनल ते अस्तियों के टोट ते का ज़ अगटाबूच खुटे त्ट्यों को मांगे आज पापी ओ प्रचे शथ्र बन के आया हुस्वयम दिए आज ये अनितम एगन अगन बजाए साम में शुल जाए अजब कि हम अगाराण क्याए बन के दरचे लिए देर नई है आज हम सब्दरी फलाएंगे नदेंगे आज हम नँद अपा बसादे शायम है बसे अपने इंदिल में पिर आप तेरा जिख तरो वाप तेरा चीखता है चीख चीख बोलता है जान मेरी जाते जान तेरी भागता है करू मेना माफ तुछे छोड़ा हो जो आज तो हुद में सुपूना तेरा जास ये पुझे आचाथा श़स्त्र बंके आया हुस्वायम श़स्त्र आशे आजी एतरीदम खतम आपे खेल करू अपने हादों से तरा जिसमें बला सास है जो दो के हमें ताल है खतम खतम खतर नाओ खवना ये ताय दावस्वायम श़स्त्र बंके आया हुस्वायम श़स्त्र नाशे आजी एतरीदम श़स्त्र बंके आया हुस्वायम श़स्त्र नाशे आजी एतरीदम केलाम पाहिन ज सब्सक्राव में पीर्ने जुआर सारी उ से उसारी नाया! कर दांक मयम तेला वावच कया है बड़ी दोड़ा हुआज को बड़ij और देख ऑज औरावा सका चराहा हुआए इसमेछ ड़से बनादी को जिए गजए ऑ मारा लेकरे नहने और रुटिए इसे ज्जए झाल को जुटिए धर घुटिए बनादी टुटिए ग ज्समेच को लेख यदिए्ग का जिए लेख ज भेर भोंजा हुषा हुआ हुआ है हुआ है बेरफों मैं अभी देख जंदा हूँ डार्लिंग अब और्शन मत कराना समझें किसी बच्चे के साथ ऐसा करना बहुत बड़ा पाप होता है और हम दोनों पाप ही थोड़ी है मैं आ रहा हूं हम दोनों आज ही शादी कर लेते हैं बच्चे को जनम देंगे अच्छे से उसकी इस पाफी दुनिया ने तुम्हें जीने नहीं दिया और बदले की आग ने तुम्हें आत्मा बना दिया अब शांती से तुम अपनी दुनिया में जाओ अरे हम कैसे शांती से रह सकते हैं हमारी जैसी लड़कियों के साथ हर दिन अन्याय होता है हमारी जैसे अनात बच्चे पैदा होते रहेंगे और ऐसे भेड़िये हमें नोचते रहेंगे हमारी जैसे अनात बच्चों के बारे में सोचते हैं तो बहुत दुख होता है अनात बच्चों के बारे में तुम चिंता मत करो अपसे हम लोग उनका खयार रखेंगे मा की जगह मैं लोगी और पिता की जगह पर वो रहेंगे पिता की जगह पर वो रहेंगे मैं जानता हूँ क्योंकि ये मा है और मैं पापा मुझे बीवी मिल गई और मुझे स्टोरी मिल गई क्या बात है एक और बात है आज से मैं छोरी छोड़ देता हूँ और तुम्हें असिस्टेंट जॉइन कर लेता हूँ लेकिन एक लाख रुपया महीना सेलरी देनी होगी तुम्हें लाख रुपया ये क्या है ये मेरी डूटी का कॉस्ट्यूम है फिल्म का टाइटल क्या है फिल्म का टाइटल अब ही बताता हूँ ओंजुली का टू